गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम देखते हैं class-8th Chapter-2 Micro Organism का Part-3। इससे पहले के वीडियो में हम देख चुके हैं कि Micro Organisms क्या होता है, इनके टाइप्स क्या होते हैं, इनकी शेप क्या होती है और, अ, ये कहाँ पाए जाते हैं, कैसे रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम पिछले दो वीडियोस के अंदर देख चुके हैं। स्टार्टिंग में ये आपको थोड़ा अननोन लगे होंगे, बट आज इन, इसी पिक को आप देख के पहचान सकते हैं कि इसमें बैक्टीरिया कौन सा है, वायरस कौन सा है, एल्गी कौन सी है, प्रोटोजोआ क्या है। ये सारी चीज़ें हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इनकी यूज़फुलनेस को। तो most bacteria act as decomposer and release nutrient into soil, air etcetera. तो सबसे पहले ये डिकम्पोजर बैक्टीरिया जो होता है डिकम्पोजर की तरह एक्ट करता है। तो डिकम्पोजर होता है डेड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर होता है। ऑर्गेनिक मैटर जो प्लांट और एनिमल से बनते हैं उनको कहते हैं। इस तरह बैक्टीरिया रिलीज करता है न्यूट्रिएंट सॉइल और एयर को। नेक्स्ट पॉइंट है nitrogen fixing bacteria help in nitrogen fixation that help in maintaining fertility of soil. जो बैक्टीरिया होते हैं वो नाइट्रोजन फिक्सिंग करने में हेल्प करते हैं, जिससे फर्टिलिटी बढ़ जाती है सॉइल की। तो ये किस तरह से करते हैं हम देख, कुछ प्लांट्स ले रहे हैं, लिग्यूमिनस प्लांट ले रहे हैं। ये लिग्यूमिनस प्लांट के अंदर, अ, राइबोसोम बैक्टीरिया पाया जाता है। जो ये ब्राउन ब्राउन से दिख रहे हैं ये राइबोसोम बैक्टीरिया है। ये बायो बैक्टीरिया क्या करते हैं, अ, एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को लेके नाइट्रोजन फिक्स कर देते हैं सॉइल के अंदर, जिससे सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ जाती है। Now next point is bacteria help in treating sewage and producing biogas from waste. Many herbivores have cellulose digesting bacteria in their stomach. तो बैक्टीरिया हेल्प करते हैं सीवेज की तरह ट्रीट करने में और प्रोड्यूस करते हैं बायोगैस को फ्रॉम वेस्ट से। बायोगैस प्रोड्यूस करते हैं। ये बायोगैस बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्यूल है आजकल, क्योंकि इससे एटमॉस्फेयर का एनवायरनमेंट ख़राब नहीं होता है, इससे पॉल्यूशन से नहीं होता कहने का मीन्स। तो ये इसमें हेल्प करते हैं। Many herbivores have cellulose digesting bacteria in their stomach. कई सारे हार्बीवोरस होते हैं, हार्बीवोरस होते हैं जिनके पेट में, स्टोमक के अंदर बैक्टीरिया पाया जाता है जो सेलुलोज को डाइजेस्ट कर देता है। हार्बीवोरस का मतलब होता है ऐसे एनिमल्स जो प्लांट्स वगैरह खाते हैं, उनको कहते हैं हम हार्बीवोरस। तो इनके पेट में एक ऐसा बैक्टीरिया होता है जो सेलुलोज को डाइजेस्ट कर देता है। जानते हैं आप प्लांट के अंदर क्या पाया जाता है, सेलुलोज पाया जाता है, वो इनको डैमेज, इनको डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। Next one is certain bacteria help in making antibiotics. तो कुछ बैक्टीरियाज ऐसे होते हैं जिनका यूज़ एंटीबायोटिक्स बनाने में किया जाता है, लाइक पेनिसिलिन। जब हम कभी बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बीमार होते हैं तो डॉक्टर हमें एंटीबायोटिक्स दवाएं प्रेफर करता है। क्यों करता है? क्योंकि ये एंटीबायोटिक दवाएं जो होती हैं वो बैक्टीरिया के ग्रोथ को रोक देती हैं और हमें ठीक कर देती हैं। इसीलिए ही एंटीबायोटिक्स दवाओं का यूज़ डॉक्टर करता है bacterial infection. Some bacteria help in making product like vinegar, ethanol etcetera. कुछ बैक्टीरिया होते हैं जिनका यूज़ प्रोडक्ट बनाने में किया जाता है, जैसे विनेगर, एथेनॉल वगैरह का यूज़ किया जाता है। Now bacteria are used in tanning of of leather etcetera. Bacteria का यूज़ लेदर को टर्निंग करने में किया जाता है। Some bacteria are used in research tools. कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जिनका यूज़ रिसर्च टूल के अंदर भी किया जाता है। Some bacteria promotes curd formation. They are used in baking industry for making breads, pastries, cake etcetera. तो ये दूध से दही का बनना, मिल्क टू कर्ड चेंज होना कैसे पॉसिबल होता है, इसके पीछे बैक्टीरिया बैक्टीरिया होते हैं, है ना। कैसे बनाते हैं हम दूध से दही? हम कुछ थोड़ा सा मिल्क लेते हैं, उसके अंदर थोड़ा सा कर्ड डाल देते हैं, उसको गर्म करके थोड़ा सा उसमें कर्ड डाल देते हैं और काफ़ी टाइम के बाद हम उसे देखते हैं तो वो पूरा दूध दही बन जाता है। कैसे बना? क्योंकि दही के अंदर क्या था, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया था, उसी ने उसको पूरे मिल्क को कर्ड में चेंज कर दिया। कई आप बेकिंग इंडस्ट्रीज़ देखते हैं, उन बेकिंग इंडस्ट्रीज़ से जो बनाती हैं केक, ब्रेड, पेस्ट्रीज़ वगैरह आप जो खाते हैं, उन सबको बनाने में भी बैक्टीरिया ही रेस्पॉन्सिबल होता है। Now we are focusing on useful fungi. अब हम फंजाई के लिए, फंजाई के बारे में देखते हैं। They act as decomposer that help in adding nutrients to soil. It is used in making antibiotics. जो फंजाई होता है एक तरह का डिकम्पोजर होता है, ये क्या करता है, यूजफुल न्यूट्रिएंट्स को सॉइल के अंदर ऐड करता है और it is used in making antibiotics. इसका यूज़ एंटीबायोटिक्स दवाओं को बनाने में भी किया जाता है। अभी हमने देखा एंटीबायोटिक्स दवाएँ क्या होती हैं, जो हमें डिसीज़ से क्योर करती हैं, उन्हें हम कहते हैं antibiotics. Yeast etcetera are use in making alcoholic beverage and bread, idli etcetera. Mushroom are edible fungi, some are used in research work. ये जो यीस्ट होता है इसका यूज़ किया जाता है अल्कोहलिक बेवरेज वगैरह बनाने में, ब्रेड, इडली एक्सेट्रा बनाने में। ये यीस्ट क्या है, एक तरह से यीस्ट क्या है, खमीर, खमीर को कहते हैं हम yeast. Next one is mushroom. Mushroom are edible fungi. ये एक खाने के काम आने वाला फंगाई है। ये जैसा पिक में आपको दिख भी रहा है, इससे कई तरह की डिशेस वगैरह भी बनती हैं और ये काफ़ी हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। और कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जिनका यूज़ रिसर्च वर्क में भी किया जाता है। Now last one is useful algae. Algae algae supply food to aquatic animals and also oxygen gas. Red algae is edible in certain countries. जो एल्गी होती है वो एक्वेटिक एनिमल्स को फूड और ऑक्सीजन सप्लाई करती है। ये जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं जैसे फिश वगैरह, जो पानी के अंदर रहने वाले जितने भी एनिमल्स हैं वो एक्वेटिक एनिमल्स कहलाते हैं। उनको फूड और ऑक्सीजन गैस एल्गी से ही मिलती है। और रेड एल्गी ऐसा होता है, कुछ कंट्रियों में रेड एल्गी का यूज़ खाने में किया जाता है। Some algae are used in making toothpaste, jelly etcetera. कुछ क-, कुछ एल्गी ऐसे होते हैं जिनका यूज़ टूथपेस्ट, जेली वगैरह बनाने में करते हैं। Some algae enrich the soil with nitrogen like blue, blue green algae. कुछ एल्गी, अ, सॉइल को इनरिच कर देते हैं नाइट्रोजन पहुंचाकर, जैसे ब्लू ग्रीन एल्गी होती है। Some algae are source of iodine and potash like brown algae. ब्रा-, कुछ एल्गी ऐसे होते हैं जो आयोडीन और पोटाश के का सोर्स होते हैं, जैसे इसमें आती हैं ब्राउन एल्गी। तो अभी हमने देखा इस चैप्टर, इस चैप्टर के अंदर हमने देखा यूज़फुल ऑफ, अ, हा-, Micro Organism, कुछ कौन-कौन से Micro Organism हमारे लिए यूज़फुल है और किस तरह से हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे हार्मफुल ऑर्गेनिज्म कौन-कौन से हैं।